जय हिंद साथियों, नमस्कार। बात करेंगे एसएससी भर्ती 2024 के बारे में। साथियों, अगर आपका सिलेक्शन एसएससी भर्ती 2023 वाली वैकेंसी में नहीं हुआ तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 2024 में जो वैकेंसी आ गई है वो चौरासी हज़ार पोस्ट में इसकी वैकेंसी आ चुकी है। तो हम लोग बात करेंगे ऑफिशियल Notification के बारे में। क्या साथियों आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा और चौरासी हज़ार पोस्टें जो हैं वो टोटल पोस्टें मतलब कि ओबीसी, एससी, एसटी और जनरल में कितनी कितनी पोस्टें डिवाइड है। और सर तो आपकी बात ये आपके पास अंतिम मौका है जो कि बड़ा बदलाव हो चुका है, क्योंकि अगर सीईटी लागू होगा तो आपको एज में रिलैक्सेशन होने से साथियों यहाँ पे कोई रोकने वाला नहीं है। तो पूरी डिटेल के साथ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथियों वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको एसएससी भर्ती 2024 से रिलेटेड हर एक अपडेट आप तक पहुँचता रहे। तो साथियों सबसे पहले सबसे पहले हम बात कर लेते हैं क्या सीईटी लागू होगा, सीईटी क्यों लागू होगा और साथियों क्या इस वाली वैकेंसी में लागू हुआ होगा कि 2024 में जब अगस्त में वैकेंसी आएगी तब लागू होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ, अगर सीईटी लागू होता है तो आपको यहाँ पे एक साल तक की साथियों उम्र में जो छूट है वो मिल सकती है, ठीक है। हालांकि साथियों ये जो सीईटी है वो सीईटी का मतलब ये होता है कि आपकी दो परीक्षाएं होंगी, पहला आपका प्री होगा, उसके बाद आपका मेन से होगा, फिर आपकी रनिंग होगी, ठीक है। और रनिंग के बाद फिर साथियों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो पहले फिर उसके बाद मेडिकल होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा प्रोसेस हो जाएगा अगर सीईटी लागू होता है तो। और सीईटी लागू होने का एक फ़ायदा ये है कि आपको एक साल की छूट है तो मिल सकती है। हालांकि तो मैं बात करूंगा कि सीईटी जो है वो इस वाली भर्ती में जो है तो आने वाली है, 24 तारीख को इसके Notification आने वाले हैं, इसमें लागू होने के चांसेस तो यहाँ पे 0% है, ठीक है। अगर लागू होगा तो आपको जो उम्र में छूट है वो एक साल की साथों मिल जाएगी, ठीक है। एज में छूट आपको एक साल की मिल सकती है। अगर अगस्त में जो वैकेंसी आपकी आएगी अगस्त 2024 में, तो उसमें तो साथियों आपको एक साल की छूट मिलेगी ही मिलेगी, ये साथियों कन्फर्म है। तो सी ए टू सी ई टी जो है वो लागू हो सकता है या नहीं हो सकता, इसीलिए साथियों आपका जो Notification है वो अभी डिले हुआ है। तो अपनी पढ़ाई पे साथियों निश्चिंत साथियों आप लोग मतलब कि एकदम से साथियों ढिलाई मत करना। जैसे आप लोग तैयारी कर रहे हो तो तैयारी करिए, जिस भी सोर्सेस तैयारी करो उस सोर्सेस तैयारी करिए। तो एज में रिलैक्सेशन पहले मैं आपको बता दूं कि Notification जो है वो 24 नवंबर को आने है, ठीक है। आज हालांकि साथियों हो चुकी है, लगभग 23 तारीख शायद हो चुकी है। यहाँ पे आज तो 23 तारीख नहीं हुई, यहाँ पे आज 24 तारीख हो चुकी है, हालांकि Notification अभी तक जारी नहीं हुआ है। तो अगर यहाँ पे साथियों देखिए, मैं बता दूँ सबसे पहले ये जो वैकेंसी एसएससी जो है वो प्रॉपर जो वैकेंसी वो निकाल रहा है, ठीक है। प्रॉपर वैकेंसी निकाले, यहाँ पे उम्र में छूट की साथियों कोई भी गुंजाइश नहीं है। अगर सीईटी लागू होगा, सीईटी अगर साथियों लागू होगा तो उम्र में छूट आपको एक साल की मिल जाएगी, ये साथियों मैं आपको लिख के देता हूँ। अगर सीईटी लागू हो जाएगी इस वाले वैकेंसी में तो एक साल की आपको उम्र में छूट दे दी जाएगी। हालांकि सीईटी लागू के चांसेस जो हैं वो इस वाले वैकेंसी में नहीं है, जो अगस्त में आपकी वैकेंसी आएगी उसमें लागू होने के चांसेस हैं। तो एक मतलब कि यहाँ पे मैंने आरटीआई लगाई थी, उसमें बोला था कि SSC GD में सीएपीएफ में कितने टोटल पोस्टें खाली हैं, तो उसमें बताया गया था लगभग चौरासी हज़ार प्लस पोस्टें खाली हैं।
तो अब क्या चौरासी हज़ार पोस्टें खाली हैं तो क्या पूरी मतलब कि Notification सबका जारी कर दिया जाएगा? तो सबका तो नहीं जारी किया जाएगा, लगभग तो पचास से साठ हज़ार के बीच आपकी जो वैकेंसी है वो आने वाली है। तो पचास से सातों साठ हज़ार नंबर जो है बहुत बड़ा होता है। इसमें सातों एक पद अपना चुन लो कि मैं सीआरपीएफ में, एसएसएफ में, एनआईए में, एसएसबी में, असम राइफल में एक पद मेरा है और मैं जाने नहीं दूंगा किसी भी हालत में, ये एक पद मैं लेकर रहूँगा। ये साठ हज़ार में से आप लोग एक पद निश्चित अपना कर लीजिए। Notification इसलिए सतो नहीं जारी हुआ क्योंकि सीईटी की यहाँ पे बात चल रही है। अगर सीईटी लागू होता है तो सतो Notification हो सकता है।
अगर आप चक्षु प्रकाशन के बुक से स्टडी करते हो तो आपका एग्ज़ाम से तो क्लियर होने से कोई यहाँ पे रोकने वाला नहीं है, क्योंकि चक्षु प्रकाशन में जो पैटर्न दिया गया है वो आपके एग्ज़ाम के बेस के हिसाब से यहाँ पे सभी चीज़ें दी गई हैं। तो एक बार इस बुक से तैयारी करके आप लोग देखिए, निश्चित आपका एग्ज़ाम जो है वो क्लियर होगा। चक्षु प्रकाशन के स्टडी गाइड के साथ साथ इसकी जो PRACTICE SET हैं वो भी साथ आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि आप लोग जब इसकी बुक पढ़ोगे और साथ इसके जब PRACTICE SET लगाओगे तो आपको एग्जाम एग्जाम वाली फीलिंग आएगी। आप लोग जब एग्जाम हॉल में बैठोगे तो आपको हेरिटेज महसूस नहीं होगा, ठीक है।
सकता है एक महीने बाद ही हो सकता है जारी कर दिया जाए, क्योंकि लेट होगा था तो सीईटी का पूरा प्रारूप बनाया जाएगा, क्या क्या होगा, क्योंकि उसमें डबल परीक्षाएं होगी, प्री होगी, मेंस होगी, ये सभी चीज़ें होंगी। तो हालांकि से तो कोई भी अपडेट आता है आपको अपडेट के साथ तुरंत से तो जानकारी मिल जाएगी। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आपको SSC GD जुड़ी कोई भी अपडेट हो तुरंत आप तक मोबाइल तक पहुँच जाए। साथियों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।